नमस्ते, आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं unconsciousness के बारे में। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि बेहोश होने के बाद आपके बॉडी में क्या-क्या परिवर्तन आते हैं, उसको हम बोलते हैं अनकॉन्शियस, जब व्यक्ति बेहोश हो जाता है। तो आज का टॉपिक यही है, unconsciousness, मतलब बेहोशी की स्थिति कैसी होती है, है ना। तो आज का हमारा टॉपिक यही है और इसमें हम समझेंगे कि हमारा ब्रेन किस तरह से काम करता है जब हम बेहोश हो जाते हैं। और कभी-कभार ऐसा देखा गया है कि बेहोश होने के बाद व्यक्ति कोमा में चला जाता है, तो वो कैसे होता है उसको भी हम आज के लेक्चर में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो unconsciousness का मतलब होता है lack of awareness, lack of awareness, awareness. अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि हमें कुछ भी मालूम नहीं है कि हमारे आसपास क्या हो रहा है और हमें ये फील भी नहीं होता है, हमें कुछ भी फील नहीं होता, हम सिर्फ बेहोश होकर के गिर जाते हैं। या फिर कभी-कभार ऐसा होता है कि हम बहुत लंबे समय तक बेहोश ही रहते हैं, उसको हम बोलते हैं कोमा में चले जाना, जिसमें बॉडी का प्रोसेस तो होता है लेकिन हमें अपने आसपास बाहर क्या हो रही है ब्रेन उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड नहीं करती है, उसको समझ नहीं पाती है। तो अगर एक शब्द में बोले या फिर शॉर्टकट में हम बोले तो unconsciousness का मतलब यही होता है लैक ऑफ अवेयरनेस, जिसमें आपको मालूम नहीं होता है, आप अवेयर नहीं होते हो आपके अगल-बगल, आपके आजू-बाजू क्या हो रहा है। ये समझ में आ गया। अब इसमें होता क्या है, अगर व्यक्ति कोमा में चला जाता है तो हम एक चीज़ यूज़ करते हैं, एक स्केल। जैसे कि अगर हम देखें तो मैथमेटिक्स के, अ, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम यूज़ करते हैं स्केल, उसके अकॉर्डिंग हम उसको मापते हैं तो वो क्या होता है, वो एक स्केल होता है जिसमें सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग हम देखते हैं। उसी प्रकार एक स्केल होता है जिसको हम बोलते हैं ग्लासगो स्केल। इसमें हम तीन चीज़ों को मापते हैं। अगर कोई व्यक्ति बेहोश हो गया है, मान लीजिए कि मैं बेहोश हो गई, तो मैं इन तीन चीज़ों के आधार पर मापूंगी कि व्यक्ति बेहोश हुआ है तो कितना ज़्यादा बेहोश हो गया है, मतलब इसकी सीवियरिटी कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि उसकी स्थिति कैसी है, इसको हम पता लगाते हैं। तो ग्लासगो स्केल में क्या होता है, सबसे पहले हम कर-, देखते हैं eye opening response. Eye opening response, ठीक है। आई ओपनिंग रिस्पॉन्स का मतलब होता है कि अगर व्यक्ति बेहोश हो गया है तो आँख खोलने टाइम में, आँख जब उसकी खुलती है तो कितने समय के बाद वो अपना आँख खोलता है और उसको सभी चीज़ें फिर दिखाई देने लगती है, इसको हम बोलते हैं आई ओपनिंग। देन हम देखते हैं वर्बल, वर्बल रिस्पॉन्स। इसमें क्या होता है कि व्यक्ति बोलना कब शुरू किया, बेहोश तो हो गया लेकिन आँख खुलने के बाद वो सही से बोलना कब शुरू किया। और उसके बाद है मोटर रिस्पॉन्स, मोटर रिस्पॉन्स जिसमें व्यक्ति का आंख भी खुला हुआ है, व्यक्ति बोल भी रहा है और चल फिर भी रहा है। मतलब मोटर रिस्पॉन्स हम कैसे समझते हैं, जैसे कि जब हम चलते फिरते हैं तो उसी को हम बोलते हैं मोटर रिस्पॉन्स। तो इस स्केल के माध्यम से, जिसका नाम क्या है, ग्लासगो स्केल्स, इसमें तीन चीज़ें चेक की जाती है, eye opening response, verbal response जिसमें व्यक्ति कितना बोलता है उसको हम देखते हैं, और फिर हम देखते हैं मोटर रिस्पॉन्स, व्यक्ति चल रहा है या फिर नहीं। अब समझिए यहाँ पे अगर व्यक्ति तीन से आठ के बीच में है तो हम इसको समझेंगे कि व्यक्ति कोमा में है। अगर इस स्केल में टोटल होता है फिफ्टीन पॉइंट्स होते हैं, पंद्रह तक जाती है, जिस तरह छोटे वाले स्केल में पंद्रह सेंटीमीटर तक होती है उसी तरह पंद्रह तक जाती है ये। और अगर तीन से आठ के बीच में व्यक्ति को अगर हम देखते हैं कि ये इतना कोमा में है, इस स्केल की मदद से जब हम मापते हैं तो उस कंडीशन में वो व्यक्ति कोमा में होता है, जिसमें बॉडी के अंदर प्रोसेस तो हो रही है लेकिन उस व्यक्ति को होश नहीं होता है। इसी को हम बोलते हैं बेहोश हो जाना, जिसको हम बोलते हैं कोमा में चला गया व्यक्ति। अब व्यक्ति को कुछ भी समझ नहीं है कि बाहर क्या हो रहा है, किस तरह से हो रही है, और बॉडी उसका, उसका माइंड, उसकी आईज, उसकी लेग्स, उसके हैंड्स जो है वो रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं बाहर स्टिमुलाई के। मतलब अगर आप उसको चींटी भी काटोगे तो उसको कुछ भी महसूस नहीं होगा, ये चीज़ें होती है। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, इसी को हम बोलते हैं ग्लासगो स्केल्स। अब ये होता किस किस को है, किस कारण की वजह से होता है, जो व्यक्ति बहुत अधिक शराब पीते हैं। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पे अगर हम देखें तो causes क्या क्या होते हैं। पहला क्या हो गया, जो व्यक्ति शराब पीता है मतलब अल्कोहल यूज। दूसरा क्या होगा, जिसको ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है उसको भी हो सकता है, जिसको डायबिटीज़ है उसको भी हो सकता है, जिसको कन्वल्जन्स आ रहे हैं मतलब जिसको चमकी की प्रॉब्लम है उसको भी हो सकती है, जिसको सीजर्स है, जिसको झटके पड़ते हैं, बॉडी बहुत ज़्यादा कांपता है उसको भी हो सकता है। इसके अलावा जिसके बॉडी यानी कि ब्रेन में जो प्रेशर है, क्या बोलते हैं हम उसको, इंट्राक्रेनियल प्रेशर। क्या बोलते हैं, इंट्रा, इंट्रा का मतलब होता है अंदर, क्रेनियल, क्रेनियल किससे संबंधित है, हमारे ब्रेन से। तो इंट्राक्रेनियल जब प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, मतलब समझिए बॉडी के अंदर जब प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, प्रेशर कैसे बढ़ता है, कभी-कभी एंग्जाइटी से भी, कभी-कभी डिप्रेशन से भी। तो एंग्जाइटी और डिप्रेशन क्या है इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। तो इंट्राक्रेनियल जब प्रेशर बढ़ जाता है उस कंडीशन में भी व्यक्ति कोमा में चला जाता है, या फिर कह लीजिए कि वो अनकॉन्शियस हो जाता है, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं जिसमें वो अवेयर नहीं होता है, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, unconsciousness. तो लिस्ट आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, आपको बहुत अच्छे से नोट्स मिलेंगे लिखे हुए। जो पहला कमेंट होता है हर वीडियो का उसमें लिंक रहता है, आप जा करके उस ग्रुप में जुड़ सकते हो और नोट्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि कारण में मैंने आपको क्या बताया, जब व्यक्ति शराब पीता है, जब उसको डायबिटीज़ है, जब उसको चक्कर आते हैं, या फिर जब वो बहुत कमज़ोर है उस कंडीशन में भी हो जाते हैं, ज़्यादा धूप में जाने की वजह से भी जब हीट स्ट्रोक हो जाता है उस कंडीशन में भी हो जाता है। साथ ही उसको चमकी है, हिस्टीरिया है, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया है। तो इन सभी बीमारी के कारण भी व्यक्ति कोमा में चला जाता है। जब उसको डायबिटीज़ होती तब भी चला जाता है, जब उसको शॉक लग जाता है तब भी चला जाता है। अब शॉक क्या है इस पर भी मैं डिटेल से लेक्चर ले चुकी हूँ, ठीक है। तो कारण ये सभी होते हैं। अब symptoms कैसे आते हैं, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन कहते हैं हम। क्या कहते हैं, अगर हम देखें symptoms को तो उसको क्या बोलेंगे मेडिकल टर्म में, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस। अब क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस में क्या होगा, उसको चक्कर आएगा, मतलब लाइट हेडनेस, चक्कर आएंगे। साथ ही क्या हो सकता है, वीकनेस हो सकती है। उसके अलावा क्या हो सकता है, चक्कर आएंगे। जब भी कोई व्यक्ति जब बेहोश होता है तो चक्कर आता है, वो अपनी बॉडी को रिस्पॉन्स नहीं कर पाता है। साथ ही उसकी जो बॉडी के अंदर की जो क्षमता होती है वो बहुत कमज़ोर हो जाती है। इसका मतलब कह लीजिए वीक इम्यून सिस्टम, डिहाइड्रेशन भी हो सकता है, साथ ही यूरिन आउटपुट बहुत कम भी निकल सकता है, पेशाब व्यक्ति को नहीं हो सकता है। इसके अलावा ऐसा भी हो सकता है कि जब वो बहुत ज़्यादा जब वो बहुत ज़्यादा बेहोशी की स्थिति में हो तो ऐसा हो सकता है कि उसके अंदर का प्रेशर भी बहुत ज़्यादा जब बनने लगता है तो उस कंडीशन में भी हो सकते हैं। या फिर कह लीजिए कि हार्ट अटैक भी आ सकता है। जब कभी कभार ऐसा होता है कि बॉडी में शॉक लग जाता है तो शॉक लगने की वजह से हार्ट अटैक आ जाते हैं। तो लक्षण भी आपको लिखे हुए बहुत अच्छे से मिल जाएंगे। तो मैंने आपको बता दिया है कि क्या क्या चीज़ें होती है। तो ये सभी होते हैं लक्षण। अगर आप इसका टेस्ट करवाने जाओगे तो ऐसे कोई इसका पर्टिकुलर टेस्ट नहीं है कि हाँ ये चीज़ टेस्ट है जिससे पता लग जाता है कि व्यक्ति बेहोश आखिर क्यों हुआ है, ऐसा कोई टेस्ट नहीं है, हम सभी जानते हैं। लेकिन अगर आप मैनेजमेंट की बात करते हैं कि अगर कोई व्यक्ति बेहोश हो जाए तो किस तरह से हम मैनेजमेंट करते हैं। मैनेजमेंट में दो प्रकार की मैनेजमेंट होती है, मतलब ट्रीटमेंट, मैनेजमेंट मतलब ट्रीटमेंट। अब ट्रीटमेंट में क्या होता है, सबसे पहला होता है यहाँ पे कह लीजिए आप इसको ट्रीटमेंट या फिर मैनेजमेंट भी बोल सकते हैं। तो पहला होता है नर्सिंग मैनेजमेंट। क्या होता है, नर्सिंग मैनेजमेंट, जो कि नर्स करती है। अब नर्स तो बाद में करेगी, डॉक्टर के करने के बाद। उसके बाद मेडिकल मैनेजमेंट, मेडिकल मैनेजमेंट। अब समझ लीजिए बात को, पहले हम क्या करते हैं, पहले हम मेडिकल मैनेजमेंट करते हैं। इसका मतलब होता है कि जो भी मेडिसिन डॉक्टर को देना है पहले वो दे करके जाएगा, फिर नर्स उसकी देखभाल करती है। तो ट्रीटमेंट में हम दो तरीके से करते हैं। मेडिकल मैनेजमेंट में सबसे पहले वो व्यक्ति बेहोश हो गया, इसका मतलब उसको सांस नहीं आ रही है प्रॉपर, उसको चाहिए कि हाँ उसको हवा में रखे कोई व्यक्ति और फिर उसको प्रॉपर खुला इन्वायरमेंट चाहिए। इसके लिए हम देखते भी हैं कि जब कोई व्यक्ति बेहोश हो जाता है तो उसको खुली जगह पे रखा जाता है। इसका मतलब होता है कि एयरवे, जो सांस लेने की जो नली है वो बिल्कुल सही हो और उसको प्रॉपर सांस मिल पाए। इसके लिए हम दो चीज़ करते हैं। पहला क्या करते हैं, पहला तो हम ये करते हैं ट्रैकियोस्टमी। क्या करते हैं, यहाँ पे मैं लिख दूँ ट्रैकियोस्टमी।
ट्रैकियोस्टमी का मतलब होता है कि आपकी जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया है जहाँ से ये, जहाँ से हम सांस लेते हैं, इसको यहाँ से कट करके फिर इसमें ट्यूब का इंट्यूबेशन करते हैं और फिर जा करके उसको सांस लेने में मदद मिलती है। ट्रैकियोस्टमी कर सकते हैं, ओरल या फिर कह लीजिए नेजल, नेजल इंट्यूबेशन, इंट्यूबेशन कर सकते हैं, ठीक है। मतलब नाक और मुंह से सांस सही से जाए उसके लिए हम ये उपाय कर सकते हैं, ऑक्सीजन सही से जाए उसके लिए हम ये उपाय कर सकते हैं। और ऑक्सीजन में भी हम यहाँ पे ये देख सकते हैं कि इससे क्या होगा, इससे उसको सांस मिलेगा, हम उसको ऑक्सीजन थेरेपी दे सकते हैं, ऑक्सीजन थेरेपी, ताकि सांस अच्छे से ले वो। साथ ही हम क्या कर सकते हैं, इसके अलावा इसके अलावा हम अगर उसको खाना देना चाहे तो हम ट्यूब फीडिंग भी करवा सकते हैं, क्योंकि व्यक्ति तो बेहोश है लेकिन उसको खाना चाहिए तो हम ट्यूब फीडिंग करवा सकते हैं। इसके अलावा हम न्यूट्रिशनल सपोर्ट देते हैं, बाहर से लिक्विड उसको ट्यूब के माध्यम से बॉडी के अंदर जाए इसके लिए हम प्रॉपर देते हैं। और नर्स का क्या काम है कि जब व्यक्ति जब व्यक्ति कोमा में है और डॉक्टर ने उसका इलाज कर दिया है तो नर्स बार बार आकर के उसका डोज चेक करेगी, उसका जो इंट्यूबेशन है। एक और चीज़ करते हैं हम, गैस गैस्ट्रोक्टमी हम कर सकते हैं। गैस्ट्रोक्टमी, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि प्रॉपर गैस्ट्रोक्टमी, पेट में हल्का सा कट करके तब हम ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन तो हम मुंह से देते हैं, तब हम उसको न्यूट्रिशनल सपोर्ट देते हैं, मतलब उसको लिक्विड देते हैं, जैसे कि समझिए उसको खाना देते हैं तो वो लिक्विड फॉर्म में होता है, तो हम उसमें गैस्ट्रोक्टमी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको प्रॉपरली लिखे हुए मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आप समझ लीजिए अगर नर्सिंग मैनेजमेंट है तो उसमें नर्स क्या करेगी, जब डॉक्टर उसको मेडिसिन दे दिया, सब कुछ दे दिया, तो वो चेक करेगी कि डोज सही है या फिर नहीं है। साथ ही क्या होगा कि जो प्रॉपर जो ट्यूब है, अब उस ट्यूब का भी वो देखभाल करेगी कि कहीं ट्यूब इधर से उधर खिसक तो नहीं गया है। जो भी बेड सोर्स हो जाएंगे पेशेंट को, बेड सोर्स का मतलब होता है अगर कोई व्यक्ति बहुत लंबे समय से सोया हुआ है तो जहाँ जहाँ प्रेशर पड़ता है पीठ पे वहाँ वहाँ घाव हो जाता है। अब उसको वहाँ पे घाव ना हो इसके लिए उसकी प्रॉपर पोजिशनिंग भी करनी होती है, उसका पोजीशन इधर से उधर भी करना होता है, तो उन सभी चीज़ का ख्याल रखना है। साथ ही पेशेंट का हाइजीन मेंटेन करना नर्स का काम होता है, पेशेंट का ओरल वॉश करना, माउथ केयर करना, मुंह की सफाई करना, ये सभी, बाल की सफाई करना, उसका जो ड्रेस है चाहे वो सोया हुआ है लेकिन उसके ड्रेस को साफ करना भी एक नर्स का काम होता है। साथ ही उस पेशेंट के पेरेंट्स को या फिर उसके रिलेटिव्स को एजुकेट करना, अच्छे से समझाना क्या है, किस तरह से हमें करनी है, ये सभी चीज़ें नर्स करती है। तो नर्सिंग मैनेजमेंट में ये सभी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you so much for watching my video. आप अपने डाउट्स को कमेंट्स करके पूछ सकते हो, साथ ही टेलीग्राम पे तो आप जा कर के वहाँ से नोट्स ले सकते हैं और इंस्टाग्राम पे आप पूछ सकते हो। Thank you so much.